हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच में जो फर्स्ट टेस्ट मैच खेला जाएगा तो उसकी सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेंगी। यानी कि न्यूजीलैंड के कौन से ग्यारह प्लेयर्स मैच में खेल सकते हैं और इंग्लैंड के कौन से ग्यारह प्लेयर खेलेंगे, उन प्लेयर्स के स्टैट्स क्या हैं, कौन से प्लेयर अच्छा करते हैं हेड टू हेड में, उनके बारे में बात करेंगे और रीसेंट फॉर्म किन का अच्छा चल रहा है, क्योंकि आपको स्टैट बेस पे सिलेक्शन करने हैं, इसलिए वीडियो को आपको बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखना है। सो गाइस, ये जो मैच है ये इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में पहला मुकाबला है जो कि लॉर्ड्स लंदन में खेला जाएगा। डेट और टाइम की बात करें तो देखिए three thirty P M Indian time के हिसाब से ये मैच होगा कल। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखो यहाँ पे जो है पेसर्स को यानी कि तेज़ गेंदबाजों को अच्छी मदद होती है। शुरुआत में बैटिंग को भी मदद रहती है, बट जैसे जैसे मैच प्रोग्रेस होता है और डे वन से day two day three start होता है तो थोड़ा सा बैटिंग जो है वो थोड़ा स्लो हो जाता है। शुरुआत में काफ़ी हेल्प मिलेगा बैटिंग को भी और पेस को तो through out the match help रहेगा, स्पिनर्स को भी कुछ मदद है। यहाँ पे अगर हम बात करें देखिए पिछले दो साल में टेस्ट मैचेस में जो प्लेयर्स ने परफॉर्मेंस दी है इस वेन्यू पे उनका परफॉर्मेंस देखते हैं। इस वेन्यू पे देखिए कॉनवे 233 रन बना चुके हैं, एक ही मैच खेला हुआ है, 233 इसी वेन्यू पे बनाए थे। जो रूट ने दो मैच में यहाँ पे 147 रन पर मैच बनाया। हेनरी निकलस ने एक मैच खेला 84 रन पर मैच है और बेयरस्टो के एक मैच में 59 पॉइंट्स पर मैच है। अगर हम बात करें बॉलर्स की तो इस वेन्यू पे एक मैच खेला है टिम साउदी ने जिसमें इनको सात विकेटें मिली थी दोनों इनिंग्स का मिला के, और एंडरसन ने दो मैच में यहाँ पे 3.5 विकेट्स पर मैच निकाली हैं और वैगनर को तीन विकेटें मिली हैं, ब्रॉड को यहाँ पे एक विकेट मिली है। अब बात करते हैं पिछले एक साल में जो भी प्लेयर्स ने टेस्ट मैचेस खेले उनमें इनकी क्या परफॉर्मेंस रही है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, तो उसको थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे, बिल्कुल ध्यान से देखिए वीडियो को। जो रूट की बात करते हैं, सोलह मैचेस एक साल में खेल चुके, 118 फैंटेसी पॉइंट पर मैच देते हैं। काफी ज्यादा फैंटेसी पॉइंट है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छी कर लेते हैं और टेस्ट cricket के one of the best players हैं। अगर हम बात करें क्रॉली की तो नौ मैचेस खेले हैं, 105 पॉइंट पर मैच इन्होंने भी दिए, इनका भी परफॉर्मेंस पिछले एक साल में अच्छा रहा है, सो आप इनको भी अपनी टीम में ट्राई आउट कर सकते हैं। टॉम लेथम की बात करें, ग्यारह मैच में एट्टी नाइन रन पर मैच है, मतलब ये देखिए फैंटेसी पॉइंट रन नहीं है, सॉरी फैंटेसी पॉइंट्स है, यानी कि बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग के सारे अगर आप पॉइंट्स में लाएंगे तो वो कितने हैं, ठीक है। जैसे जैक क्रॉली के 65 हैं और ये जैक क्रॉली नहीं है, ये I think कोई और बैट्समैन है, मैं इसको आपको अपडेट कर दूंगा, ये कुछ मिस्टेक हुआ है। क्रॉली के 65 फैंटेसी पॉइंट पर मैच है। ऑल राउंडर्स में बात करें तो देखिए बेन स्टोक्स ने 86 पॉइंट्स पर मैच का परफॉर्मेंस दिया है पिछले एक साल में, और मिशेल जो है पर मैच 70 पॉइंट्स निकालते हैं, ओवरटन 88 पॉइंट निकालते हैं और ग्रैंडहोम पर मैच 98 पॉइंट्स निकालते हैं। बॉलर्स में एंडरसन 57 पॉइंट्स निकाल रहे हैं पर मैच, 10 मैचेस जो आखिरी खेले। बोल्ट का परफॉर्मेंस बहुत शानदार रहा, पिछले चार मैच जो टेस्ट cricket में खेले उसमें 117 फैंटेसी पॉइंट पर मैच दिए। टिम साउदी का भी फॉर्म बहुत अच्छा रहा, वैसे भी न्यूजीलैंड जो है टेस्ट cricket की एक one of the best team ही मानी जाती है। स्टुअर्ट ब्रॉड का देखें तो सात मैच में 73 पॉइंट्स पर मैच दिया है। विकेट कीपर्स में देखिए किसने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, बेयरस्टो, ब्लंडल, अगर आप कंफ्यूज हैं तो देखिए बेयरस्टो ने थोड़े से ज़्यादा पॉइंट्स दिए हैं फैंटेसी में, एवरेज अगर आप निकाले दस मैच का तो 96 पॉइंट्स पर मैच इनका परफॉर्मेंस है। टोटल मैचेस की बात करते हैं इस वेन्यू पे, तो देखिए टेस्ट cricket के एक सौ इकतालीस, सॉरी, एक सौ इकतालीस मैच हो चुके हैं, बैटिंग फर्स्ट 51 और बैटिंग सेकंड 39 और ड्रॉ मैचेस 51 रहे। अगर हम बात करें देखिए यहाँ पे एवरेज स्कोरिंग की तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 300 के आसपास रहता है, उसके बाद जो स्कोर है वो थोड़ा सा गिरने लगता है।
हाईएस्ट टोटल की बात करें जो इस वेन्यू पर रिकॉर्ड हुआ है तो हाईएस्ट टोटल जो है वो है 729 ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड का एक मैच हुआ था, उसमें बना था। और लोएस्ट टोटल जो रिकॉर्ड हुआ है वो आयरलैंड वर्सेस इंग्लैंड का मैच था, इसमें आयरलैंड अड़तीस पे ऑल आउट हो गई थी। अगर हम बात करें इस वेन्यू पे खेले गए कुछ मैचेस की, तो देखिए पिछले साल जो यहाँ पे मैचेस खेले गए थे उसमें एक इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का मैच हुआ था इस वेन्यू पे। इंडिया ने 364 बनाया था, 298 बनाया था, इंग्लैंड 391 और 120 बना पाई थी। और यहाँ पे आप देखिए इंडिया उस मैच को 151 रन से जीत गई थी। और इसके अलावा इसके पहले भी एक मैच हुआ है न्यूजीलैंड इंग्लैंड का, उसमें जो था मैच ड्रॉ हो गया था। तो फिर से न्यूजीलैंड इंग्लैंड का मुकाबला है, तो आप समझ जाइए कैसा मैच हो सकता है, दोनों टीमें अच्छी टक्कर की हैं। अगर हम इसके पहले वाले मैच की बात करें तो 2019 में भी एक मैच हुआ है, वो इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था, वो भी ड्रॉ हो गया था। और उसके पहले एक मैच हुआ है इंग्लैंड आयरलैंड के बीच में, उसको इंग्लैंड ने बड़े इजीली जीता था। और ये आयरलैंड की जो लोएस्ट स्कोरिंग हुई थी इसी वेन्यू पे अड़तीस पे ऑल आउट ये लोग हो गए थे, जो मैंने अभी आपको दिखाई भी थी। तो ये कुछ मैचेस हैं जो इस वेन्यू पे खेले गए थे। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग की बात करें तो देखो न्यूजीलैंड जो है तेईस मैचेस खेली है और तेईस मैचेस में तीसरे पायदान पे थर्ड रैंक पे है। इंग्लैंड जो है वो उनतीस मैचेस में छः छठे रैंक पे है, यानी टेस्ट cricket में अगर आप रैंकिंग देखेंगे तो न्यूजीलैंड की रैंकिंग इंग्लैंड से थोड़ी सी बेटर है। हालांकि दोनों टीमें ऑन पेपर काफ़ी स्ट्रांग हैं और एक टक्कर का मैच आपको इस आ, आ, मैच में देखने को मिलेगा। 107 मैचेस हेड टू हेड में खेले इन टीमों ने, इंग्लैंड 48 जीती है, न्यूजीलैंड 12 जीती है और most of the matches draw हुए हैं, या तो इंग्लैंड ने ज़्यादा जीते या ड्रॉ हुए, न्यूजीलैंड थोड़ा सा हेड टू हेड में कम ही जीती है। आखिरी पांच हेड टू हेड मुकाबलों में न्यूजीलैंड एक जीती है, इंग्लैंड एक जीती है और तीन मैच ड्रॉ हुए हैं। आखिरी पांच हेड टू हेड मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच में जो हुए उनको आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए। लास्ट मैच तो वो हुआ था 10 से 14 जून 2021 में जो हुआ था मैच, उसमें इंग्लैंड ने 303 और 122 बनाया था और न्यूजीलैंड ने 388 और 41 बनाया था। ये मैच को न्यूजीलैंड आठ विकेट से जीत गई थी। तो लास्ट हेड टू हेड का जो 2021 का मुकाबला है वो न्यूजीलैंड जीत के आई है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ठीक है। भले इंग्लैंड बहुत अच्छी टीम है बट लास्ट मैच जो है वो न्यूजीलैंड जीत के आई है। ये कुछ स्टैट्स हैं, बाकी जो मैच हुए इनके उसके। अब जल्दी से रिसेंट फॉर्म देखें तो देखो इंग्लैंड ने आखिरी पांच टेस्ट cricket में क्या किया है, तीन मैच ड्रॉ हुए और दो मैच हारे हैं। न्यूजीलैंड की बात करें तो तीन मैच हारे हैं, दो मैच जीते हैं, तो न्यूजीलैंड का फिर भी रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छा है। अब इनकी सीरीज भी देख लो, इंग्लैंड ने लास्ट पांच मैचेस किस किस टीम के खिलाफ खेले, जैसे ये एक वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ मैच था, एक ये वेस्ट इंडीज़, ये तीन मैच हुए, फिर इसके बाद दो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच थे। ऐसे न्यूजीलैंड के भी आखिरी कुछ मैचेस आप देख सकते हो, एक साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक सीरीज थी टेस्ट की, एक बांग्लादेश के खिलाफ और एक इंडिया के खिलाफ मैच था। प्लेयर बैटल की बात करते हैं, प्लेयर बैटल में आपको समझ में आएगा कौन सा बैट्समैन किस बॉलर के सामने स्ट्रगल करता है। सो देखिए जो रूट ने 336 बॉलें फेस करी, ट्रेंट बोल्ट की 116 रन बनाए हैं, बट पांच बार अपनी विकेट भी दी है। काइल जेमिसकर जेमिसन को इन्होंने कमी फेस करा बट एक बार विकेट दे चुके हैं। टिम साउदी को बहुत फेस करा, सिर्फ पांच विकेटें दी हैं। देख सकते हैं बॉलिंग का कंपेरिजन अगर आप देखें, टिम साउदी से बेटर ट्रेंट बोल्ट को जो रूट खेलते हैं, क्योंकि विकेटें उनको कम दी हैं और साउदी के सामने रन ज़्यादा बनाए। यानी अगर जो रूट के सामने टिम साउदी आएंगे तो थोड़ा सा बेटर खेलेंगे जो रूट, जो रूट के सामने अगर ट्रेंट बोल्ट आएंगे तो थोड़ी सी डिफिकल्टी जो रूट को होगी। वैगनर के सामने देखिए 420 बॉलों में 194 रन है और चार ही बार विकेट हैं, यानी वैगनर को रूट और भी अच्छा खेल लेते हैं। तो डिफिकल्टी लेवल देखें तो इन जो रूट के लिए बॉलिंग खेलना वैगनर की थोड़ी आसान है, उसके बाद टिम साउदी और सबसे डिफिकल्ट रहेगा बोल्ट का, बोल्ट के सामने फेस करना इनकी बॉलिंग को। जॉनी बेयरस्टो का देख लीजिए, वैगनर ने इनका एक ही बार विकेट निकाला 160 बॉलों में टेस्ट cricket में। टिम साउदी ने 98 बॉल्स में चार बार विकेट निकाली, ये एक अच्छा प्लेयर बैटल है। इसके बाद ट्रेंट बोल्ट इनका तीन बार विकेट ले चुके हैं और जेमिसन अभी तक विकेट नहीं ले पाए, तो बेयरस्टो को प्रॉब्लम साउदी से ज़्यादा होती है, टिम साउदी से। फिर बेन स्टोक्स का देख लो, बेन स्टोक्स ट्रेंट बोल्ट के सामने एक सौ बासठ गेंदों में तीन बार विकेट दे चुके और टिम साउदी के सामने दो सौ एक गेंदों में तीन बार विकेट दे चुके हैं। टिम साउदी को थोड़ा सा बेन स्टोक्स ठीक खेल लेते हैं और बोल्ट के सामने थोड़ा सा फंसते हैं। अगर बात करें वैगनर की तो इनको भी ठीक ठाक खेला है, हेनरी को तो अभी तक विकेट दी भी नहीं है। फिर आते हैं ऑली पॉपे, इनके आपको प्लेयर बैटल वैगनर और टिम साउदी के खिलाफ मिल जाएंगे, जिसको आपको ध्यान से देख लेना है। अब न्यूजीलैंड के वो कौन से बैटर थे जो इंग्लैंड के बॉलर्स के सामने अच्छा नहीं खेल पाते, तो यहाँ पे देख लो जेम्स एंडरसन और विलियमसन का एक स्टैट है, 351 बॉल्स में सात बार विकेटें ले चुके हैं ये विलियमसन की और एक सौ चौंतीस रन बना दिए, यानी कि जेम्स एंडरसन काफ़ी इफेक्टिव है अगेंस्ट विलियमसन। उसके बाद देखिए स्टुअर्ट ब्रॉड ने 455 बॉलों में चार बार विकेट निकाली है विलियमसन की। एंडरसन से अच्छा रिकॉर्ड तो देखो किसी का नहीं मिलेगा आपको, एंडरसन काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं और विलियमसन के सामने सबसे बढ़िया स्टैट इन्हीं का है आई थिंक, ठीक है। इसके बाद ओवरटन के सामने काफ़ी अच्छा खेला विलियमसन ने, मतलब विकेट नहीं दिया और स्टोक्स को सिर्फ एक बार विकेट दिया। कॉनवे की बात करें तो एंडरसन को उन्होंने खूब खेला है, रन्स कम बनाए बट देखिए विकेट नहीं दी एक सौ तिरपन बॉलों में भी। और इसके अलावा देखिए कॉनवे ने ब्रॉड के सामने दो बार अपनी विकेटें दी हैं, तो ब्रॉड के सामने थोड़ा सा कॉनवे जो है ये फंसते हैं, एंडरसन को थोड़ा सा बेटर खेलते हैं। फिर हम बात करते हैं टॉम लेथम की, तो इसमें देखिए आठ बार ब्रॉड ने लेथम की विकेट निकाली है मात्र दो सौ पचपन बॉलों में, तो लेथम के अगेंस्ट स्टुअर्ट ब्रॉड का काफ़ी यूज टीम कर सकती है। फिर हेनरी निकलस की बात करते हैं, एक बार एंडरसन ने इनकी विकेट निकाली, एक बार ब्रॉड, एक बार ओवरटन ने निकाली, स्टोक्स को ज़्यादा फेस नहीं करा है। अब जल्दी से बात करते हैं प्लेयर्स की। सबसे पहले न्यूजीलैंड के प्लेयर्स पे एक बार नजर डालते हैं। डेविन कॉनवे लेफ्टी बैट्समैन, सात मैचेस खेले, 767 टेस्ट cricket रन है, एवरेज 36 का इनका होता है, बैटिंग करते हैं तो काफ़ी बढ़िया एवरेज है, 50 के स्ट्राइक रेट से खेलते हैं। आखिरी टेस्ट मैचेस की बात करें तो लास्ट टेस्ट मैच में 92 और 16 की स्कोरिंग करी थी, फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग मिला के। और इसके अलावा ये देखिए एक मैच में 36 लगाए, एक में 109 लगाया, एक मैच में 13 और 122 की इनिंग्स खेली। तो ओवरऑल ये प्लेयर अच्छा करता है, हर मैच में अच्छा करता है। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी एक बार 200 लगाया, तो इसको अंडर एस्टिमेट मत करिएगा, वैसे भी काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है। और अभी हमने देख लिया था आ, जो इनका फॉर्म था आईपीएल में सीएसके से जो खेले थे, सो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में ये लग रहे थे कॉनवे, और बड़े बड़े स्कोरिंग भी इन्होंने करी थी। तो टेस्ट cricket में भी देखो ये हर फॉर्मेट में अच्छा कर रहे हैं, तो इन पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए टॉम लेथम आ जाते हैं, पैंसठ मैच खेले, चार हज़ार पाँच सौ रन है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो उतना अच्छा नहीं है, बट बीच में एक दो सौ बावन रन की इनिंग्स खेली थी और हेड टू हेड देखेंगे तो वो थोड़ा सा एवरेज है। फिर विलियमसन की बात करते हैं तो रिसेंट फॉर्म इनका आईपीएल में तो अच्छा नहीं चल रहा था, आई होप टेस्ट cricket में रिकवरी कर लेंगे। रिसेंटली इन्होंने एक दो सौ अड़तीस की स्कोरिंग करी थी और अपोजिशन टीम के खिलाफ एक बार शतक भी लगाया था। ये आखिरी तीन मैचेस हैं अपोजिशन टीम के खिलाफ, इनिंग वाइज लिखा हुआ है, यानी एक मैच जैसे वन और थर्टीन है, ये पूरा एक मैच है, ठीक है। ये वन और थर्टीन जो है फर्स्ट इनिंग हो गया, थर्ड इनिंग हो गया, इस टाइप से है। विलियम का देख लीजिए, राइटी बैट्समैन है, नौ मैच में चार सौ फोर थर्टी नाइन रन है। रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है, अपोजिशन टीम के खिलाफ एक बार एट्टी लगाया था।
फिर हेनरी निकलस आते हैं, चालीस के एवरेज से खेलते हैं, मोस्ट ऑफ द मैचेस में स्कोरिंग ठीक ठाक इनकी जाती है। अपोजिशन टीम के खिलाफ कोई बड़ी इनिंग्स नहीं है, सिर्फ एक बार एक सेट लगाया था। Tom Blundell wicket keeper batsman है, तैंतीस के एवरेज से खेलते हैं। रिसेंट फॉर्म इनका थोड़ा सा बेटर है, आखिरी तीन मैचेस में बड़े बड़े स्कोर लगाए हैं और अपोजिशन टीम के खिलाफ एक बार चौंतीस लगाया था। फिर आते हैं ड्रिल मिशेल, जिनका चालीस का एवरेज होता है, रिसेंट टाइम में बैटिंग अच्छी नहीं कर रहे और बॉलिंग भी पिछले दो मैचेस से टेस्ट cricket में कर नहीं रहे, सो थोड़े से अनइम्पॉर्टेंट होंगे। फिर काइल जेमिसन आते हैं जो टाइम आने पे बैटिंग भी कर सकते हैं, बॉलिंग बहुत अच्छी करते हैं, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट टाइम एक एक इनिंग में जीरो विकेट और एक इनिंग में तीन विकेट निकाली थी एक मैच में। टीम साउदी की बात करें, मीडियम फास्ट पेसर हैं, एक सौ साठ मैच में तीन सौ अड़तीस विकेटें हैं, रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लास्ट टाइम अपोजिशन की टोटल सात विकेटें ये लेके गए थे। फिर नील वैगनर की बात करते हैं, इनका फॉर्म भी बहुत शानदार चल रहा है, लगभग हर मैच में दो दो तीन तीन विकेटें तो इनकी होती हैं। देखिए अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट टाइम एक मैच में चार विकेटें निकाली हैं, उसके पहले वाले मैच में टोटल तीन विकेटें और उसके पहले वाले मैच में टोटल पांच विकेटें निकाली हैं। तो ये अपोजिशन टीम के खिलाफ भी बहुत अच्छा रिकॉर्ड होल्ड करते हैं नील वैगनर और टीम साउदी, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर ट्रेंट बोल्ट की बात करें तो देखो इनका भी स्टेट बहुत अच्छा है। तो अगर आप देखें ना सीरियसली तो न्यूजीलैंड जो है वो कोई कम टीम नहीं है इंग्लैंड के सामने। अगर आप देखें नाम जरूर इंग्लैंड का बड़ा है, बट न्यूजीलैंड की बॉलिंग बहुत शानदार है। और आप इन स्टेट से अंदाजा लगा लो कि हेड टू हेड में इनके स्टेट लगातार अच्छे जा रहे हैं, लगातार हर मैच खेल रहे हैं तो हर मैच में दो दो तीन तीन विकेटें पाँच पाँच विकेटें बॉलर्स लेके जा रहे हैं न्यूजीलैंड के इंग्लैंड की टीम की। अब बेंच में इनके पास कॉलिन डी ग्रैंडहोम भी हैं, जिनका आप स्टेट यहाँ पे देख सकते हैं बैटिंग बॉलिंग का, और कैम फ्लेचर है इनके पास, मैट हेनरी है, तो इनके स्टैट भी देख लीजिए, बाई चांस अगर इनको मौका मिल जाए तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर होंगे। अजाज पटेल का भी स्टैट काफ़ी अच्छा है अपोजिशन के सामने। और फिर लिस्ट cricket के माइकल ब्रेसवेल हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। अब जल्दी से इंग्लैंड टीम की बात करते हैं तो एलेक्स लीस और जैक क्रॉली टीम के लिए ओपन कर सकते हैं। रिसेंट फॉर्म दोनों प्लेयर्स की थोड़ी सी एवरेज है और यहाँ पे आप इस चीज़ को नोटिस कर सकते हैं। हेड टू हेड देखो जैक क्रॉली का काफ़ी ज़्यादा खराब है। जो रूट जो है नंबर तीन के आसपास बैटिंग कर सकते हैं, बॉलिंग भी कर लेते हैं, बैटिंग भी कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, फोर्टी नाइन के एवरेज से खेलते हैं। मोस्ट ऑफ द मैचेस में बड़ी इनिंग्स इनकी आपको दिखेंगी। अपोजिशन टीम के खिलाफ एक, एक बार दो सौ छब्बीस भी रिसेंटली लगाया है और बॉलिंग भी कुछ ओवर्स करते हैं, तो कप्तानी वाइस कप्तानी के हमेशा परफेक्ट पिक होते हैं जो रूट। फिर ऑली पॉपे हैं जिनका अट्ठाईस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म बैटिंग में कुछ खास नहीं चल रहा, अपोजिशन टीम के खिलाफ भी कोई बड़ा स्टेट नहीं है, तीन मैच में एक बार पचहत्तर लगाया हुआ है। फिर जॉनी बेयरस्टो की बात करें तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर माने जाते हैं, wicket keeper batsman, recent form इनका ठीक ठाक चल रहा है, अपोजिशन टीम के खिलाफ भी मोस्ट ऑफ द मैच में अच्छा किया हुआ है। फिर बेन स्टोक्स आते हैं, इनका फॉर्म अगर आप देखें तो बैटिंग में ये भी ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ एक बड़ी नॉक है 91 रन की, तीन मैच में यही एक बड़ी नॉक है, बाकी नॉक्स छोटे रहे। और बॉलिंग में अगर आप देखें थोड़ा सा एवरेज परफॉर्म कर रहे हैं, बट ओवरऑल कप्तानी वाइस कप्तानी के ये भी बहुत डिसेंट पिक होते हैं। फिर आते हैं बेन फॉक्स, राइटी बैट्समैन है, अट्ठाईस के एवरेज से खेलते हैं, रिसेंट फॉर्म इनका कुछ खास नहीं है, छोड़ सकते हैं। फिर क्रैग ओवरटन आते हैं, थोड़ी बहुत बैटिंग कर सकते हैं, बॉलिंग फॉर्म इनका एवरेज है, अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट टाइम एक विकेट निकाली हुई है। फिर जेम्स एंडरसन आते हैं, रिसेंट फॉर्म इनका थोड़ा सा एवरेज ही है क्योंकि पिछला एक साल इनका उतना अच्छा नहीं रहा, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा सा इनका भी एवरेज देखने को मिलेगा। फिर स्टुअर्ट ब्रॉड आते हैं, रिसेंट फॉर्म बहुत क्लासिक है, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा सा एवरेज है, लास्ट मैच में पांच विकेटें, उसके पहले एक विकेट, उसके पहले चार विकेट, ये इनका आखिरी तीन मैच का परफॉर्मेंस है अपोजिशन टीम के खिलाफ।
जैक लीच का परफॉर्मेंस भी यहाँ पे देख लीजिए, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ये बॉलर है। रिसेंट फॉर्म इसका भी बहुत अच्छा है, अगर स्पिन को मदद मिली तो तीसरे चौथे दिन तक ये बहुत अच्छे से बॉलिंग अगर करे तो विकेटें ले सकता है। कई बार विकेट निकाली है, लास्ट मैच में अपोजिशन के खिलाफ दो विकेटें हैं, उसके पहले दो विकेटें हैं और ओवरऑल भी देखो सैंतीस इनिंग में अभी तक सेवेंटी नाइन विकेटें निकाली हुई हैं। ये कैरियर स्टेट आप थोड़ा सा ध्यान से देखा करो क्योंकि इसमें आपको पता पड़ता है कि जो प्लेयर है उसने कितनी इनिंग्स में बॉलिंग करी और उसकी विकेटें हैं कितनी टोटल, तो आपको एक पर इनिंग का एवरेज निकल के आ जाता है। जैसे कि इस कंडीशन में आपको निकल के आ रहा होगा कि पर इनिंग जो है जैक लीच दो विकेटें ले जाता है, यानी पूरे मैच में इसका एवरेज चार विकेट लेने का है। ऐसी आप सबका देख लोगे तो आपको एक काफ़ी अंदाजा मिल जाएगा। बेंच स्ट्रेंथ में इनके पास हैरी ब्रूक और मैटी पॉट्स हैं। तो ये है स्टेट्स इंग्लैंड टीम के और न्यूजीलैंड टीम के। अब जल्दी से हम बात करते हैं फ़ैन टू प्ले टीम की, क्या हमारी टीम रहने वाली इस मैच में, वो देख लेते हैं। सो गाइज मैंने Fan2Play application open कर ली, जिन लोगों ने साइन अप नहीं करा Refer Code FX लगा के फटाफट साइन अप कर लो और खेलना शुरू करो। डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने इस एप्लीकेशन का दे दिया, काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है और ऑफर्स काफ़ी यहाँ पे चलते रहते हैं। इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड का जो मैच है इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। मैंने अभी अभी यहाँ पे एक टीम फॉर्म कर ली है और इसमें कुछ बदलाव होगा तो मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे, इसलिए टेलीग्राम से जुड़े रहिएगा। टेलीग्राम पे हम आपको सारी अपडेट्स वगैरह प्रोवाइड कर देते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर हमारा पिंड कमेंट भी मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके हमारे Telegram Channel से जुड़ जाइए। Pitch report, toss report, lineup, team सब आपको वहीं पर मिलेगी। अब मेरी टीम क्या बनी इस मैच में उसको एक बार ध्यान से देख लीजिए। मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन में जॉनी बेयरस्टो को लिया है, बैटिंग सेक्शन से विलियमसन को लिया है। थोड़े से अभी आउट ऑफ टच दिख रहे थे टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, बट I hope के टेस्ट cricket में अपनी वापसी करेंगे। थोड़ी सी इनको प्रॉब्लम ज़रूर होती है जेम्स एंडरसन से, बट मुझे लगता है ये अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें बैटिंग में तो मैंने जो रूट को भी ले रखा है, डेवन कॉनवे को भी ले रखा है और बेन स्टोक्स को भी लिया है। ये मेरे वाइस कप्तान है, कप्तान मेरे रूट है। इसके बाद बॉलिंग में मैंने स्टुअर्ट ब्रॉड, जेम्स एंडरसन को लिया है और न्यूजीलैंड के मोस्ट ऑफ द बॉलर्स लिए जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, Kyle Jamieson, Neil Wagner, Tim Southee, Trent Boult. ये तीन बॉलर तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करते हैं हमेशा इंग्लैंड के खिलाफ, तो इनको तो मुझे छोड़ना ही नहीं है। और इंग्लैंड के ये बॉलर्स भी ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं, बट अगर आप देखिए बॉलिंग एंड से तो हेड टू हेड में इन तीन बॉलर्स का सामना आई थिंक कोई नहीं कर पाएगा, क्योंकि हेड टू हेड में इनके स्टैट्स सबसे ज़बरदस्त हैं। और बैटिंग में अगर आप स्टैट्स की बात करेंगे तो कॉनवे, रूट हो गए, ये लोग बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे हैं रिसेंट टाइम में। बाकी ना आप बेयरस्टो पर उतना भरोसा कर सकते हैं, ना विलियमसन का कुछ समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये मेरी टीम बन जाती है। कप्तानी मैंने रूट और वाइस कप्तानी बेन स्टोक्स को दी है। जिन लोगों ने फ़ैन टू प्ले पे साइनअप नहीं करा, Refer Code FX लगा के साइनअप कर लो, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, फन अपडेट वहाँ पे मिलेगी। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।